अस्सलाम वालेकुम एस एल एस स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज आपका Urdu का ट्वेल्व लेक्चर है। आप अपनी Urdu की Reading Book निकालें और उसका फर्स्ट पेज ओपन करें। जी बच्चों, आपने ये फर्स्ट पेज ओपन कर लिया। रोज़ाना की तरह हम एक दफ़ा इसकी दोहराई करेंगे ताकि आप आपको ये अच्छी तरह से Reading आ जाए। ठीक है बच्चों, आप मेरे साथ आप पढ़ना स्टार्ट करें। ये क्या है? अलिफ से अनार। वेरी गुड, फिर से पढ़ें। अलिफ से अनार, अलिफ मादा से आम, अलिफ मादा से आम, बे से बिल्ली, बे से बिल्ली। ये क्या है? पे से पत्ता, पे से पत्ता, ते से तितली, ते से तितली। अब ये पढ़ें। टे से टमाटर, टे से टमाटर, से से समर, से से समर, जीम से जुराब, जीम से जुराब। अब ये सुनाएं। चे से चिड़िया, चे से चिड़िया। ये क्या है? हे से हलवा, हे से हलवा। ये कल हमने पढ़ा था। खे से खैमा, खे से खैमा। और आज हम ये नया हर्फ पढ़ेंगे। ये है दाल। दाल खाली, इसके ऊपर कोई नुक्ता नहीं है, कोई छोटी तोय नहीं है, तो ये बिल्कुल खाली है ना, तो इसको हम बोलेंगे दाल खाली। दाल खाली। फिर से बोले दाल खाली। अगेन बोले दाल खाली। और ये क्या है? ये तो सबको पता है, ये है ट्री। इंग्लिश में तो ट्री कहते हैं ना, Urdu में कहते हैं दरख्त। Urdu में क्या कहते हैं? दरख्त। तो हम Reading करेंगे दाल से दरख्त। चले आप मेरे साथ पढ़ो, दाल से दरख्त। फिर पढ़े दाल से दरख्त, दाल से दरख्त। समझ में आ गई बच्चों? Very good. मदर्स, आप बच्चे से ये बीच बीच में से हर पूछे, जिस तरह ये हे है तो ये बच्चे बोले हे, या इस तरह बोले हे खाली। इसी तरह ये है जीम, या बताएं जीम के अंदर एक नुक्ता। इस तरह बच्चों को पता चलेगा कि कितने नुक्ते इस हर्फ पर कितने नुक्ते हैं, उस हर्फ पे कितने नुक्ते हैं, वो भी उनको समझ में आती जाएगी इस तरह से, ताकि वो Reading करते रहें। इस तरह बीच बीच में से आप पूछते रहेंगी तो बच्चों को इन लफ्ज़ों की पहचान भी होती रहेगी, इन हरूफ की पहचान भी होती रहेगी अच्छी तरीके से। ये जिस तरह ये है तो वो बोलेंगे चे, चे के अंदर कितने नुक्ते हैं? तीन। चे के अंदर तीन नुक्ते।
इसी तरह ये है, ये अब बताएं ये क्या है? ये है ते। ते के ऊपर कितने, ते के कहाँ नुक्ते हैं? वो बोलेंगे ऊपर, ऊपर है नी, के नीचे हैं? वो बताएंगे ऊपर। ऊपर कितने नुक्ते हैं? दो। ते के ऊपर दो नुक्ते। इसी तरह ये पे है, आप पूछेंगे ये इसका नाम क्या है, तो वो बोलेंगे पे। अब इसके नुक्ते कहाँ पर हैं? ऊपर के नीचे? बच्चा बताएगा नीचे। तो आप बताएं, पूछें कि ये कितने इसके नीचे कितने नुक्ते हैं, तो वो बोलेगा, अगर उसको समझ नहीं आ रही कितने, तो आप बोले काउंट करो, वो काउंट करके बताएगा तीन नुक्ते। क्या है ये? तीन नुक्ते। पे के नीचे तीन नुक्ते। इस तरह से भी आप इजी तरीके से बच्चों को ये इनकी पहचान करवा सकती हैं। ठीक है मदर्स, thank you, अल्लाह हाफिज।